नमस्कार, cliQ India देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं मानसी जायसवाल। बढ़ती महंगाई से परेशान जनता को केंद्र सरकार ने रक्षाबंधन के दिन थोड़ी राहत दी और एलपीजी सिलेंडर के दाम 200 रुपए कम कर दिए। केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने रक्षाबंधन से पहले एलपीजी गैस की कीमतों की कटौती करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आभार जताया है। उन्होंने कहा कि मैं रक्षाबंधन की पूर्व संध्या से पहले हमारी बहनों को पीएम मोदी द्वारा दिए गए अनोखे तोहफे के लिए आभार व्यक्त करती हूँ। वहीं एलपीजी सिलेंडर सस्ता होने पर विपक्ष द्वारा की जा रही टिप्पणियों को लेकर उन्होंने कहा कि विपक्ष की टिप्पणियों पर मैं कहना चाहती हूं कि अगर विपक्ष अपनी बैठकें करता रहेगा तो ये देश के लिए फायदेमंद होगा। लेकिन आपको बता दें, स्मृति ईरानी के इस बयान पर कॉमेडियन राजीव निगम ने उन पर जबरदस्त हमला बोला है। उन्होंने कहा कि सस्ते का मैसेज देने तो मैडम बहुत जल्दी आ गई, लेकिन महंगे के खिलाफ हमेशा गायब रही। अरे कितना दिखावा, छलावा, ढोंग करोगी मैडम। आज नौ साल बाद रक्षाबंधन याद आ रहा है, वाह। इसके अलावा आपको बता दें, इसी कड़ी में उत्तर प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष अजय राय ने भी सरकार पर बड़ा तंज कसा। उन्होंने कहा कि नौ सालों तक इन्होंने ना गैस के दाम कम किए और ना ही डीजल के कम किए और जनता का पैसा चूसते रहे। सामने चुनाव आ रहा है, चुनाव का एक भय, दूसरा इंडिया गठबंधन की लगातार बैठक हो रही है। दो ही बैठक के बाद से इनकी इतनी हवा खराब हो गई है कि इन्होंने सोचा कि जो जनता का शोषण कर रहे हैं, अगर दाम नहीं कम किए तो जनता को क्या जवाब देंगे। अजय राय ने कहा कि बीजेपी को लगा कि अगर दाम कम नहीं किए तो आगामी दिनों में पांच विधानसभा चुनावों में हार का सामना करना पड़ेगा, इसलिए जल्दबाजी में फैसला लिया। अजय राय ने आगे कहा कि साल 2014 में चार सौ रुपए में सिलेंडर तो हम ही दे रहे थे। जब नरेंद्र मोदी ने कहा कि अच्छे दिन आने वाले हैं तो लोगों को लगा कि शायद अब 200 से 300 रुपए में मिलेंगे सिलेंडर, सस्ता कर देंगे, लेकिन रेट दुगने हो गए। इससे जनता बहुत ठगा महसूस कर रही है। वहीं हमारी राजस्थान की कांग्रेस सरकार 500 रुपए में सिलेंडर दे रही है। यूपी कांग्रेस अध्यक्ष ने कहा कि मोदी सरकार कोई भी फैसला चुनाव के समय या पहले लेती है। इस दौरान उन्होंने अमेठी से बीजेपी सांसद और केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी पर भी हमला बोला। उन्होंने कहा कि स्मृति ईरानी ने चुनाव के दौरान कहा था कि कमल का बटन दबाओ और तेरह रुपए किलो चीनी ले जाओ। इस तरह की बात करके उन्होंने अमेठी की जनता को भ्रमित किया। इसी तरह बीजेपी ने देश में भी किया। क्या झूठ बोलकर जनता को वोट लेंगे? अमेठी की जनता इस बार सबक सिखाएगी। इस दौरान उन्होंने ये भी कहा कि अगर प्रियंका गांधी वाराणसी से चुनाव लड़ती हैं तो पूरी ताकत लगा देंगे। बहरहाल इस मुद्दे पर आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए cliQ India.